लुद्याना में नमक मंडी में पठाकों का जखीरा 250 से 300 पीटियां बरामत तिरपार से छिपा रखादा माल सेटिंग कराने में लगे विचौलिये पंजाब की लुद्याना शेहर बारूत पर बैठा है कभी भी ये बारूत फट सकता है और शेहर में बड़ा हास्सा हो सकता है पुलिस ने पठाका कारोबारियों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है ये शिकंजा उन पठाका कारोबारियों पर कसा जा रहा है जो समय से पहल ही गोदामू में पठाके स्टोर कर लेते हैं वहीं जिन लोगों के पास पठाकों का लाइसेंस नहीं है उन पर भी पुलिस का डंडा चलना शुरू हो गया है बता देंगी धानकोत वाली की पुलिस ने देर रात गुड मंडी के पीछे नमक मंडी में दविश दी पुलिस का पुकता सूशना थी कि एक पठाका कारोबारी ने सड़क पर ही पठाकों की पेटियां तिरपाल में छिपा रखी हैं देर रात के समय माल इधर से उधर होना था समय रहते पुलिस ने नमक मंडी में दविश दी और 250 से 300 पेटियां पठाकों की बरामत कर ली बता दें ये त पीज देख मौके से उस बिल्डिंग को कुछ लोग ताला जड़कर चले गए गनीमत रही कि इस बजार में कोई आग लगने जैसी घटना नहीं हुई नहीं तो पठाके पड़े होने की कारण बहुत बड़ा हास्ता हो जाना था इस मामले में ADCP, रुपिंदर कोर्ट, सरान थानकोतवाली की ऐसे चो कुल्दीप सिंग को आदेश दिये हैं कि बिल्डिंग की चेकिंग करवा कर वीडियोग्राफिकर रिपोर्ट की जाए पठाका कारूबारी संजे सिंगला पर कुलिस ने मामला दर्च कर दिया है बता दे इन पठाकों की कीमत 20-25 लाग बताई जा रही है ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना ना भूले